हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब। आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं dalgona coffee की रेसिपी। ये आजकल बहुत ज़्यादा फेमस coffee चल रही है, तो मैं आपके साथ इसकी वीडियो शेयर करने जा रही हूँ, इसे कैसे बनाना है अपने घर पे। तो एक बाउल लिया है हमने और coffee ली है। यहाँ पे दो चम्मच coffee, दो मेजरिंग स्पून है जो वो दो डालने हैं आपने। मेज़रमेंट सेम रखना है, दो कप आपकी coffee इसमें बन जाएगी। यहाँ पे हमने दो चम्मच coffee के डाल दिए हैं और इसके अंदर अब हमने चीनी डालनी है। दो चम्मच इसके अंदर चीनी डालेंगे, दो चम्मच coffee के अंदर दो चम्मच चीनी, और इसके अंदर हमने फिर पानी डालना है। पानी भी हम दो चम्मच ही डालेंगे। ये मैंने मेजरिंग स्पून लिया है, इसके मेज़र के साथ ही मैंने सारा कुछ डाला है। अब हम इसको व्हिप करेंगे। अगर आपके पास विस्कर है तो उससे कीजिए, अगर आपके पास ब्लेंडर है तो ब्लेंडर से कीजिए, नहीं तो आप इसे हाथ से कीजिए। हाथ से करने में दस से बारह मिनट लगेंगे आपको। अगर आप इससे विस्कर से कर रहे हो तो आपसे आपको तीन से चार मिनट में ये फ्रॉथ रेडी हो जाएगा आपका। ये जो व्हिप क्रीम है ये तीन से चार मिनट में रेडी हो जाती है। आप देखिए थोड़ी देर में ही हमने इसे काफ़ी अच्छी तरह स्मूथ कर लिया है। अब हमने ये देखिए बहुत ज़्यादा लाइट हो गया है। अगर ये लाइट नहीं होगा ये दूध के ऊपर रुकेगी नहीं अगर हम इसे पहले यूज़ कर लेंगे, इसीलिए इसे लाइट किया जाता है कि ये दूध के ऊपर आराम से टिकी रहे। यहाँ पे आइस क्यूब डालते हैं ग्लास के अंदर, सर्विंग कर रहे हैं। अब हम यहाँ पे दूध डालेंगे। दूध के मी-, अंदर मैंने मीठा डाल दिया है। जो ये वाला दूध है इसके बीच में मैंने मीठा पहले डाल दिया है। आप दूध को अगर फीका रखना चाहते हैं, अगर मीठा कम पीते हैं तो आप इसमें मीठा स्किप भी कर सकते हैं। अब इसके अंदर हम coffee डालेंगे। ये कि कितनी लाइट है, ये चम्मच को भी नहीं छोड़ रही है। इसको हमने इसके अंदर नहीं डालना, मतलब ऊपर ऊपर रखना है, अंदर की तरफ मिक्स नहीं करना है। इसको सर्व करने का तरीका यही होता है। जो इसका फ्रॉथ बनाया है इसको हमने ऊपर ऊपर रखना है और ऊपर से हम इसको प्लेन कर देंगे। अब दोनों कप में हमने इस फ्रॉथ को डालना है और ऊपर से प्लेन कर देना है। इसके ऊपर आप चोको चिप्स भी डाल सकते हैं या नॉर्मल coffee की चोको पाउडर भी डाल सकते हैं, अदरवाइज़ इसी तरह भी सर्व कर सकते हैं। ये बहुत टेस्टी बनती है। आप इसे इस तरह दोनों कप्स में डाल दीजिए। देखने में ये बहुत ही ज़्यादा क्रीमी है, बहुत ही रिच, रिच ऑफ क्रीम है ये, बहुत टेस्टी बनती है ये। आप इसे ट्राई ज़रूर करें। अगर आप रेस्टोरेंट वगैरह में इसे पीने जाते हो तो हंड्रेड रुपीज़ कप के कम नहीं मिलता है और आप इसे घर में बिल्कुल कम कीमत में बना सकते हो। अब इसे मैं थोड़ा सा प्लेन कर देती हूँ, ऊपर से क्लीन कर देती हूँ और ये पीने के लिए रेडी है। बाद में आपने इसे स्ट्रॉ लगाकर सर्व करना है और जब इसे हमने पीना है तब इस क्रीम को थोड़ा सा दूध के साथ मिक्स कर लेंगे। उसके बाद फिर हम स्ट्रॉ के साथ इसे इजीली पी सकते हैं। लीजिए, ये हमारी coffee बनकर अब तैयार हो गई है। मैंने इसे सर्व कर दिया है फ्रॉथ के साथ।
अब जैसे मार्केट में आप पीने जाएं तो मिलती नहीं है पहले तो, अगर बड़े रेस्टोरेंट में कहीं जाओगे तब जाके मिलेगी। आप इसे घर पर एक, एक बार ट्राई ज़रूर करें और इसका टेस्ट ज़रूर आपको अच्छा लगने वाला है। और अब हम एक स्ट्रॉ लेते हैं और इसे नीचे मिल्क के साथ जो फ्रोथ है उसे मिक्स करेंगे, जो ये क्रीम है उसे मिक्स करेंगे थोड़ा सा। चम्मच की हेल्प से भी आप इसे थोड़ा सा मिक्स कर सकते हैं और उसके बाद आप इसे पी सकते हैं। आपको मज़ा आ जाएगा एक बार पीने में। गर्मियों में ये बिल्कुल ठंडी कूल कूल ये हमारी dalgano coffee बनकर रेडी हो गई है। आप इसका मज़ा लें। आपको वीडियो कैसी लगी है आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.